हेलो गाई तो स्वागात आप सभी का मारे इस चैनल पे वीडियो को शुरूर को नस्पेल चैनल को सब्सक्राइब और बहुत को पैस ताके में पर फिल चामले वड़ाज ऐसे आपको मिलती रहे आज हम बनाने वाले हैं चिली पनीरा और इसकी एक अजीब बात है कि ये एक च चाइनिस झीडिश है बट चाइना में इसका कुछ अथा पता ही नहीं समझ रहे हो समझ रहे हो कर चोड़ो आगे बढ़ते हैं जैसा कि आप सभी को पता हिया कि हम healthy recipe शेयर करते हैं और ज्यादा से ज्यादा कोशिच रह दी है कि हर recipe को हम जितना हो सके उतना healthy बनायें बड़े-बड़े क्यूब्स में उसको काट लो और वेजिटेबल में हमारे पास है एक प्याज और एक शिम्मला मिर्च रेड केचप ग्रीन चिली और सोया सॉस यह ओड्स इसका हमको पाउडर बनाना है कॉन फ्लार जिंजर और गार्लिक और चिली फ्लेक्स सबसे पहले हमें ओड्स का पाउडर तैयार कर लेना है फिर हमें एक पैटर तैयार करना है उसके लिए हमें बड़े बोल में ओड्स फ्लार कॉन स्टाच तोड़ा सा नमक और पानी डाल कर इसे अच्छे से मिक्स करना है ध्यान रखना पैटर ज्यादा पतला भी नहों ज्यादा गाड़ा भी नहों विल्कुल ऐसे बहता हुआ ही होना चाहिए अब इसमें पनीर एड़ करें कर बड़े ही ध्यान से इसको इसमें मिक्स कर लेंगे बिना तोड़े अब हम पनीर को अच्छे से फ्राइ कर लेंगे यहां पर आप लोगों को लगेगा कि ओयल थोड़ा ज्यादा है बट यह ज़रूरी था क्यूंकि अगर ओयल कम होगा तो पनीर अच्छे से क्रिस्पी नहीं बनेगा और वो टेस्ट नहीं आ पाएगा करेंगे तो जिंजर गार्लिक चॉप्ड एडचिली फ्लेक्स अब फुमने आप इसमें हम अब वेघी टेबल्स को एड़ करेंगे और हलका सा नमक डाल करेंगे अब इसमें हम सारे शॉंसेस एड़ करेंगे लाइक ग्रीन चिली रेड़ केचप और सोया सॉस मैं मस्में ज्यादा नहीं पकाता थी फिर थोड़े से कॉन स्टाच में पानी घोल कर इसमें एड करेंगे और इसको स्टर करेंगे और बिल्कुल लास्ट में जैसे ये थोड़ा सा थिक हो जाए तो इसमें हम पनीर को एड कर देंगे और बड़े ही ध्यान से बिना तोड़े इनको मिक्स कर लेंगे तो लीजे इसी के साथ हमारे पनीर चिली बनकर बिल्कुल तयार है तो इसके वीडियो को हम यही पर खतम करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगए और अच्छी लगए तो लाइक सस्क्राइब और अपने कमेंट समय जरूर करें और वीडियो को जाजाँ शेयर करता है कि मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में थैंक्स पो वाचिंग